हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलेट कर रहा है एक्सरसाइज 4.4 से और आज हम जिस क्वेश्चन की बात करने वाले हैं वो है हमारे पास question number six. Question number six में हमारे पास दिया हुआ है the sum of two algebraic expression is four x four minus three x cube plus two x square minus a और उनमें से एक बराबर दिया हुआ आपके पास two x four plus x cube minus x square plus two a और आपको जो है दूसरा नंबर इसमें फाइंड आउट करना है। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास डेटा प्रोड्यूस होगा। तो डेटा बनाने के लिए जो भी हमारे पास क्वेश्चन में गिवन और रिक्वायर्ड चीज़ें होंगी वो तमाम चीज़ें हम डेटा के अंदर लिख लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे हम sum of two algebraic expression जो कि आपके पास बराबर है किसके, four x four minus three x cube plus two x square minus a. उसके बाद जो हम पहला डिजिट ले सकते हैं वो सपोज़ कर लें कि वो बराबर है आपके पास पी के, उसको हम बराबर ले लेते हैं पी के, और वो किसके बराबर है आपके पास two x four plus x cube minus x square plus two a. उसके बाद जो सेकंड नंबर है वो बराबर है आपके पास क्यू के, जो कि हमें फाइंड आउट करना है। तो इसमें जो हमारे पास सॉल्यूशन में सबसे पहला काम होगा वो ये होगा कि हम इसमें जो है फार्मूला यूज़ करेंगे। फार्मूला किसके बराबर होगा आपके पास, sum of two algebraic expression is equal to P plus Q, यानी कि आपके पास यहाँ पे जो दो डिजिट दिए हमने वो लिए हमने पी प्लस क्यू, और ये शॉर्ट फॉर्म है इसकी sum of two algebraic expression की। तो इसकी जो वैल्यू है आपके पास वो गिवन है हमारे पास, तो हम इसकी जगह लिख लेंगे four x four minus three x cube plus two x square minus a is equal to P की वैल्यू गिवन है हमारे पास जो कि बराबर है आपके पास two x four plus x cube minus x square plus two a, और आखिर में आपका प्लस क्यू आपके पास एज इट इज़ आ जाएगा। ये जो है वैल्यू आपके पास यहाँ पे प्लस में इज इक्वल टू उस तरफ लेके जाएंगे तो वो आपके पास माइनस में हो जाएगी। Four x four minus three x cube plus two x square minus a, minus के साथ लिखेंगे हम two x four plus x cube minus x square plus two a is equal to Q के बराबर। ये हम ब्रैकेट लगा देते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये जो है हमने जो वैल्यू यहाँ पे प्लस में थी वो वहाँ जाके माइनस हो गई। अब होगा ये आपके पास जो ये माइनस है अंदर वाली तमाम वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो ये वाली टर्म तो आपके पास एज इट इज़ आ जाएगी four x four minus three x cube plus two x square minus a, उसके बाद minus plus minus two x four minus plus minus X cube minus minus plus x square minus plus minus और two a is equal to q. उसके बाद जो है हम इसको अरेंज भी कर सकते हैं और हम डायरेक्ट माइनस भी कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे आपके पास फोर एक्स फोर है और ये टू एक्स फोर है, ये दोनों माइनस होंगे, दोनों सेम लाइक टर्म है आपके पास। तो जब हम इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास टू एक्स फोर। इसी तरीके से माइनस थ्री एक्स क्यूब और ये minus x cube, minus minus plus sign minus क्या आएगी, होगा प्लस थ्री में वन प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास फोर एक्स क्यूब। उसके बाद टू एक्स स्क्वायर और यहाँ पे आपके पास एक्स स्क्वायर, ये दोनों प्लस में है तो इन दोनों को भी प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास थ्री एक्स स्क्वायर। उसके बाद आपके पास माइनस ए और ये माइनस टू ए, ये भी प्लस होगा तो ये हो जाएगा minus three a is equal to q के बराबर। तो ये जो है आपके पास थर्ड वैल्यू का आंसर आएगा जो कि बराबर आपके पास क्यू के two x four minus four x cube plus three x square minus three a. Thank you.